तो hi everyone welcome to the channel और hope so you all are doing well. So basically guys आज हम लोग लीट कोड कॉन्टेस्ट 408 का एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं और वो पर्टिकुलर क्वेश्चन टीएलई बहुत ज़्यादा दे रहा था, ठीक है। तो टीएलई को कैसे Resolved कर सकते हैं, I mean time limit exceeded को, उसी चीज़ को इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। और सबसे पहले क्वेश्चन को समझेंगे, क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन को देखेंगे एंड then फिर हम लोग सॉल्यूशन पे जंप करेंगे। तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, अगर आप मीडियम लेवल का क्वेश्चन है देखो तो क्वेश्चन नंबर है three two three three, find the count of number which are not special. तो आपको ऐसा नंबर फाइंड करना है जो स्पेशल नहीं है। तो इसके स्पेशल नहीं होने का क्या क्या कंडीशन है वो चेक कर लेते हैं। आपको दो पॉजिटिव इंटीजर दिया हुआ है एल एन आर, ठीक है, एल एन आर दो पॉजिटिव इंटीजर दिया हुआ और लिख लेते हैं। For any number x all positive divisor of x except x are called a proper divisor. चलो इसको मीनिंग को समझते हैं। मान, मान के चलो कोई भी नंबर आपको दिया हुआ है टू, ठीक है, तो इसका जो प्रॉपर डिवाइजर होगा ना वो जो इसको डिवाइड डिवाइड कर रहा होगा, मान के चलो एक्सेप्ट नंबर इटसेल्फ। तो अगर मान के चलो टू को कौन डिवाइड करेगा, वन डिवाइड करेगा, टू को टू भी डिवाइड करेगा, बट वो हमें नहीं इंक्लूड करना है। यहाँ पे देख लो एक्सेप्ट एक्स, ठीक है। तो अगर थ्री का हम लोग फाइंड करें प्रॉपर डिवाइजर तो थ्री का भी क्या होगा, वन होगा। फोर का फाइंड करें तो फोर का प्रॉपर डिवाइजर क्या होगा, वन एंड टू होगा, ठीक है। एंड फाइव का अगर फाइंड करें तो वन एंड वन ही होगा, सिर्फ फाइव तो होगा नहीं क्योंकि फाइव को हमें uh, नहीं लेना है, नंबर इटसेल्फ नहीं लेना है। अगर सिक्स का फाइंड करो तो वन टू एंड थ्री हो जाएगा, ये these are the proper divisor. अगर सेवन का फाइंड करो तो वन सिर्फ होगा, सेवन को इंक्लूड नहीं करना है। एट का अगर देखो तो वन टू एंड फोर हो जाएगा, these are the proper divisor. So अब यह प्रॉपर डिवाइजर तो हमें मिल गया। चलो नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं, a number is called a special if has exactly two proper divisor. तो वो नंबर स्पेशल है ना जो इसका एग्जैक्टली टू प्रॉपर डिवाइजर है। तो अगर यहाँ पे देखोगे तो इसका प्रॉपर डिवाइजर कितना है, सिर्फ वन है, इसका कितना है, टू है। यहाँ पे आप देखोगे इसका टू है, तो ये क्या है, एक स्पेशल नंबर हो गया। अगर इस इसका देखोगे तो फाइव का कितना है, यहाँ से अगर फाइव का देखोगे तो सिर्फ प्रॉपर डिवाइजर वन है, इसका तीन प्रॉपर डिवाइजर है, यानी दो से भी ज़्यादा। एग्जैक्टली हमें टू लेना है। सेवन का वन है, एट का भी थ्री है, तो ये क्या है, these are not special number. तो बेसिकली आपको एक नंबर का रेंज दिया हुआ है, ठीक है। जैसे यहाँ पे रेंज, पहला एग्जांपल अगर इनपुट का ले लोगे तो ले लो, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं इसको थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो simple L equal to five दिया हुआ है, फाइव एंड सेवन के बीच में। तो फाइव एंड सेवन के बीच में कितना आपको क्या करना है, इसी चीज़ को एक्सप्लेन किया है। The number is a special because it has a the number four is a special because it has a proper divisor one and two, so जो कि एक स्पेशल नंबर हुआ। And number six is not a special because it has a proper divisor of one two three, तो दो से ज़्यादा एग्जैक्टली दो नहीं है। तो रिटर्न क्या करना है, return the count of number in the range, okay, that are not special. तो वो आपको वो नंबर रिटर्न करना है जो उसका काउंट रिटर्न करना है जिसका जो नंबर स्पेशल नहीं है उस रेंज में। तो अगर फाइव में क्या करोगे, फाइव का अगर रेंज देखोगे तो रेंज में आपको फाइव एंड जो नंबर दिया हुआ है एल एन आर उसको भी इंक्लूड करना है। तो इसमें अगर आप देखोगे तो फाइव फाइव क्या है, फाइव एक proper I mean special number नहीं है, सिक्स भी नहीं है, सेवन भी नहीं है। तो टोटल काउंट कितना हो गया, थ्री नंबर होगा। यहाँ पे रिटर्न कर रहा है थ्री, अगर आउटपुट देखोगे जो कि थ्री स्पेशल नंबर नहीं है। नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं जो कि फोर एंड सिक्सटीन दिया हुआ है। तो इस रेंज में अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे एक चीज़ देखो, फोर एंड सिक्स में, तो फोर एंड सिक्स में आपको क्या करना है, सिंपली फाइंड करना है स्पेशल नंबर कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे सिंपली आप देख लो ना यार, अगर आप देखोगे तो फोर क्या है, स्पेशल नंबर है, तो फोर को हम लोग इंक्लूड नहीं करेंगे। फाइव, फाइव है स्पेशल नंबर नहीं है, सिक्स है नहीं है, सेवन नहीं है, एट नहीं है, नाइन, नाइन को अगर प्रॉपर डिवाइजर निकालोगे तो वन एंड थ्री हो जाएगा और इसका एग्जैक्टली टू प्रॉपर डिवाइजर है। It means nine क्या है, एक स्पेशल नंबर है, तो नाइन को इंक्लूड नहीं करेंगे। फिर टेन, टेन का क्या होगा, वन टू एंड फाइव, तीन प्रॉपर डिवाइजर है, मीन्स एक स्पेशल नंबर नहीं है, तो इसका, इसको भी ले लेंगे। इलेवन एक क्या है, प्राइम नंबर है, तो prime number obviously one and itself से डिवाइड होता है, तो इसका प्रॉपर डिवाइजर सिर्फ एक होगा, तो इलेवन को भी इंक्लूड करेंगे। ट्वेल्व को देखो तो ट्वेल्व का क्या होगा, ट्वेल्व का simply one two three four and six होगा, तो ये proper divisor I mean proper divisor इसका कितना हो गया, पाँच हो गया, तो ये भी एक स्पेशल नंबर नहीं है, तो ट्वेल्व को भी इंक्लूड करेंगे। उसी तरीके से थर्टीन को इंक्लूड करेंगे, फोर्टीन को भी इंक्लूड करेंगे, तो फोर्टीन का कितना हो जाएगा, वन टू एंड सेवन, ये भी एक प्रॉपर डिवाइजर, इसका प्रॉपर डिवाइजर तीन है, it means special number नहीं है, आ, तो ये फोर्टीन को भी इंक्लूड करेंगे, फिफ्टीन और सिक्सटीन, फिफ्टीन का भी अगर देखोगे तो वन थ्री फाइव, तीन प्रॉपर डिवाइजर है, it means special number नहीं है। सिक्सटीन का भी अगर देख लो तो वन टू फोर एट, ये प्रॉपर डिवाइजर चार है इसका, तो ये भी एक स्पेशल नंबर है नहीं है। तो टोटल काउंट करोगे तो कितना हो रहा है, अब यहाँ पे अगर आप काउंट करो, सिंपली काउंट कर लो यार, तो one two three four five six seven eight nine ten eleven, तो टोटल कितना है, इसके भी इसका आउटपुट आना चाहिए इलेवन आना चाहिए। तो यही चीज़ को हमें रिटर्न करना है। होप्स होगा इसकी आपको एक्सप्लेनेशन, जो क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलो इस चीज़ को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, चलो इस चीज़ इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, सारे को इरेज कर देता हूँ। तो पहले आपके माइंड में क्या आना चाहिए, सबसे पहले हम लोग आपके माइंड में ये आना चाहिए कि हमें प्रॉपर डिवाइजर फाइंड करना है एंड चेक करना है कि उसका स्पेशल डिवाइजर जो है, I mean special number है या नहीं है। तो उसके लिए जो मैं सॉल्यूशन प्रपोज किया था यहाँ पे गाइस, वो टी एल ई इसलिए आ रहा था, वो उस चीज़ को पहले हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं इस चीज़ को थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ, मैं इसको कोड को एक्सप्लेन करता हूँ एंड then फिर हम लोग रियल क्वेश्चन आंसर पे जंप करेंगे जो। तो गाइस यहाँ पे आप अगर आप देखोगे तो मैं एक सिंपल सा फोर लूप चला रहा चला रहा हूँ जिसमें रेंज दिया हुआ है I equal to L से स्टार्ट कर रहा हूँ, जो भी रेंज दिया हुआ है और आर जो जहाँ तक रेंज है वहाँ तक इसमें एक कंडीशन मैं लगा रखा हूँ, एक फंक्शन लिख रखा हूँ यहाँ पे आप अगर आप देखोगे तो if condition जिसमें मैं चेक कर रहा हूँ कि क्या वो नंबर स्पेशल है या नहीं है। तो इस स्पेशल फंक्शन में अगर आप देखोगे तो सिंपली मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक if condition लगाया हूँ जिसमें अगर कोई नंबर फाइव फोर से नीचे होता है तो वो स्पेशल नंबर नहीं होगा, because कि मैंने वो चीज़ें अभी देखा वन टू थ्री जिसका डिवाइजर वन ही होता है तो वो स्पेशल नंबर नहीं होगा। तो अब स्पेशल नंबर फाइंड करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक उसका स्क्वायर रूट निकाल रहा हूँ, स्क्वायर रूट निकाल रहा हूँ, स्क्वायर रूट को और फिर उसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। स्क्वायर रूट क्यों निकाल रहा हूँ इस चीज़ को समझना, ठीक है। अगर आप कोई भी नंबर देखोगे, मान के चलो ठीक है, फोर एंड नाइन, ठीक है, तो फोर एंड नाइन का इसका स्क्वायर रूट निकालो तो क्या हो रहा है इसका, फोर का स्क्वायर रूट टू हो रहा है, ठीक है, एंड नाइन का स्क्वायर रूट क्या हो रहा है, थ्री हो रहा है। अगर ये देखोगे इसका प्रॉपर डिवाइजर कितना हो रहा है, फोर का वन एंड टू हो रहा है एंड थ्री नाइन का वन एंड थ्री हो रहा है। तो ये क्या है, स्पेशल नंबर है, ठीक है। इसके अलावा कोई भी आप नंबर ले लो, मान के चलो एट ले लो, ठीक है, तो एट का स्क्वायर रूट अगर आप निकालोगे तो कितना आएगा, समथिंग ये आएगा टू पॉइंट समथिंग। तो इसका इंटीजर वैल्यू अगर इंटीजर वाले पार्ट को लेंगे तो टू आएगा। एंड अगर टू इंटू टू अगर हम लोग करते हैं तो ये अगर नंबर इटसेल्फ से एक इस नम, इस नंबर के इक्वल नहीं है तो it means कि वो एक क्या है, स्पेशल नंबर नहीं है, ठीक है। उसके अलावा एक और कंडीशन, वो नंबर प्राइम भी होना चाहिए, ठीक है, जो स्क्वायर रूट नंबर होना चाहिए वो प्राइम नंबर होना चाहिए। यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे हाँ ये ये चीज़ें टू एंड थ्री क्या है, एक प्राइम नंबर। अगर आप इस बीच में जितने जितने भी स्पेशल नंबर फाइंड किए हो टू से फोर से सिक्सटीन के बीच में अगर आप देखोगे, ठीक है, फोर से सिक्सटीन के बीच में, तो जितने भी स्पेशल नंबर हम लोगों ने फाइंड किया था वो स्पेशल नंबर क्या था, स्पेशल नंबर आपका था नाइन था, सिर्फ एक नाइन था, और I think एक और सिक्स सेवन एट नहीं, हाँ I think nine है, तो नाइन एक स्पेशल नंबर है। तो नाइन का स्क्वायर रूट अगर निकालोगे तो इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, नाइन का थ्री हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या है, प्राइम नंबर है। अगर फोर का हम लोग निकाल रहे थे तो फोर का भी देखो टू क्या है, एक प्राइम नंबर है, तो वो प्राइम नंबर होना मैंडेट है, ओके। अगर प्राइम नंबर नहीं होता है तो एक स्पेशल नंबर नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिंपली आप अगर देखोगे तो सिंपली मैं क्या कर रखा था, सिंपली आप इस कोड को देखोगे तो यहाँ पे एक प्राइम नंबर भी चेक कर रहा हूँ कि वो जो नंबर हमारा है वो प्राइम नंबर है या नहीं है, ठीक है। तो प्राइम नंबर वो नहीं है, ओके। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखो, प्राइम नंबर अगर होता है तो वो क्या होगा, वो एक स्पेशल नंबर होगा। अब इसी चीज़ को यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ, तो देखो जब मैं इसको सबमिट कर रहा था तो लगभग 704 टेस्ट केसेस पास हो रहे हैं और उसके बाद ये टेस्ट आपको टी एल ई दे दे रहा था। तो इस चीज़ को कैसे Resolved कर सकते हैं? तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा था ना, यहाँ पे अगर आप इसका सॉल्यूशन को देखोगे तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ ना, स्पेशल नंबर को जो जो भी स्पेशल नंबर है ना, I mean sorry not a special number है ना, not a special number है, उसको मैं फाइंड कर रहा हूँ। देखो यहाँ पे फंक्शन में देखो मैं not a special equal to किया हूँ, तो जो भी नॉन नॉन स्पेशल नंबर है ना उसको मैं काउंट कर रहा हूँ, काउंट कर रहा हूँ। तो उस चीज़ को नहीं फाइंड करने के बजाय हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो स्पेशल नंबर है ना, स्पेशल नंबर है सिर्फ उसको काउंट करेंगे, क्योंकि टी एल ई आ रहा था तो हम लोग सिर्फ स्पेशल नंबर को अगर फाइंड करते हैं तो यहाँ पे उसका मैजिक ये होगा कि देखो अगर आप यहाँ पे देखो फोर से लेके सिक्सटीन के बीच में जितने नंबर हम लोग फाइंड किए, तो उसका स्पेशल नंबर फाइंड करने के लिए, not a special find करने के लिए हमें पूरे क्या करना पड़ रहा था, कितना रिटर्न इलेवन आ रहा था। बट स्पेशल नंबर फाइंड करने के लिए सिंपली क्या करेंगे, जो भी हमारा रेंज दिया हो रहेगा ना उस बीच में हम लोग सिंपली क्या करेंगे, उसका स्क्वायर रूट तक जाएंगे और चेक कर लेंगे कि किसका स्क्वायर रूट उस नंबर के बराबर है कि नहीं, जिसमें हमारा सिर्फ नाइन आ रहा है तो नाइन का स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है, जो कि एक स्पेशल नंबर आ रहा है, ओके, एंड फोर भी, तो फोर का स्क्वायर रूट देखो तो सिर्फ यहाँ पे दो ही नंबर है, ओके। तो मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पे सिंपल मेरा लॉजिक ये है कि जितने भी स्पेशल नंबर आएंगे, मैं यहाँ पे पहले वाले सॉल्यूशन में मैं जो भी स्पेशल नंबर नहीं था उसको मैं फाइंड कर रहा था, ठीक है, बट इस वाले सॉल्यूशन में मैं क्या करूँगा, स्पेशल नंबर को फाइंड करूँगा। स्पेशल नंबर यहाँ पे कितने आ रहा है, दो आ रहा है, ओके। देखोगे तो अगर इस रेंज में देखोगे फोर एंड सिक्सटीन के रेंज में तो दो नंबर आ रहे हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ ना, यहाँ पे सिंपली आप अगर आप देखोगे तो जो भी हमारा स्पेशल नंबर आया वो टोटल है, ठीक है, जो हमारा रेंज दिया हुआ है उसमें से मैं क्या कर रहा हूँ, जो total range R, R minus मैं क्या करूँगा एल, जो भी जहाँ से रेंज स्टार्ट हो रहा है माइनस जो भी स्पेशल नंबर आएगा उसको एज अ काउंट में स्टोर कर लूँगा, प्लस वन करूँगा तो हमारा आंसर नॉन स्पेशल वाला नंबर आ जाएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ देख लो, तो हमारा अगर सिक्सटीन दिया हुआ है आर, सिक्सटीन माइनस एल करेंगे तो कितना हो गया फोर, और स्पेशल नंबर कितना आ रहा है फोर एंड सिक्सटीन के रेंज में थ्री एंड टू है, not sorry sorry I mean nine और फोर है, ये तो उसका रूट uh, हो गया। तो नाइन एंड फोर तो टोटल काउंट कितना हुआ टू हो गया, प्लस वन करो तो यहाँ पे टोटल कितना आ जाएगा sixteen minus four twelve, sorry इसको भी आपको माइनस करना है, काउंट को स्पेशल नंबर को माइनस करना है, तो sixteen minus six I mean ten plus one total ग्यारह आ जा रहा है। तो इसका ये सॉल्यूशन होगा। अगर ये सॉल्यूशन को प्रपोज हम लोग करते हैं तो सिंपली हमारा टीएलई नहीं आया। इसी चीज़ को अभी हम लोग कोड के थ्रू देखने वाले हैं। तो कोड ये है हमारा कुछ इस तरीके से गाइस। चलो मैं इस चीज़ को ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, अगर सिंपली आप अगर देखोगे तो मैं एक लूप रन कर रहा हूँ जिसको मैं लूप को स्टार्ट किया हूँ I equal to to से, ठीक है, I equal to to से स्टार्ट किया हूँ क्योंकि मुझे टोटल स्पेशल नंबर फाइंड करना है, ठीक है। तो स्पेशल नंबर टू से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि टू भी एक आई मीन प्राइम नंबर भी होना चाहिए, तो उसके चेक करने के लिए क्योंकि टू प्राइम नंबर कितना टू से स्टार्ट होता है, ठीक है, तो इसलिए मैं टू से स्टार्ट किया हूँ और रेंज के रूट ऑफ यहाँ तक स्क्वायर रूट ऑफ आर तक मैं चेंज चेक कर रहा हूँ, इस लूप को रन कर रहा हूँ। क्यों? Now guys उसके बाद मैं जो भी नंबर आएगा ना, ठीक है, I equal to, वो चेक करेंगे कि वो नंबर हमारा प्राइम है कि नहीं। तो दो प्राइम है यहाँ पे और फिर थ्री भी प्राइम है, ओके थ्री भी प्राइम है। तो यहाँ पे उसको मैं क्या कर रहा हूँ सिंपली, और उसके बाद जो नंबर आएगा ना उसको मैं चेक करूँगा, उसको एक टेम्प नाम का इंट वेरिएबल ले लिया हूँ, आई मीन नम नाम का नॉन लोकल वेरिएबल ले लिया हूँ, उसमें मैं उसके स्क्वायर रूट को स्टोर कर रहा हूँ। लेट सपोज टू था तो इसका स्क्वायर रूट कितना होगा, फोर होगा। थ्री था तो इसका सॉरी थ्री आया तो इसका स्क्वायर रूट कितना होगा, नाइन होगा। तो जो नंबर होना चाहिए ना, जो नंबर आएगा ना वो रेंज, इस रेंज में बिलोंग करना चाहिए। अगर अगर आप देखोगे यहाँ पे तो इस रेंज में बिलोंग करना चाहिए आपका नंबर, जो कि नंबर है आपका एल और आर के बीच में होना चाहिए। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो फोर एंड हाँ फोर एंड नाइन क्या हमारा ये नंबर इस रेंज में बिलोंग करता है? तो यहाँ पे अगर आप देखोगे हम लोग कहाँ से कहाँ चेक कर रहे थे, फोर एंड सिक्सटीन के बीच में चेक कर रहे थे, ठीक है, तो हमारा उस रेंज में है तो इसको काउंट टू हो जाएगा। अगर रन किया हूँ और इस चीज़ को अगर मैं रन करता हूँ और सबमिट सबमिट करता हूँ तो ये हमारा कोड प्रॉपर वर्क करना चाहिए और ये सबमिट हो रहा है। आई I mean ये कोड एक्सेप्टेबल है। अगर यहाँ पे देख सकते हो सॉल्व दिखा रहा है, मैं इसको सबमिशन में दिखा देता हूँ आपको। तो गाइस देखो यहाँ पे ये कोड एक्सेप्टेड है, तो गाइस ये कोड एक्सेप्टेड है। तो होप सो गाइस ये कोड आप इस चीज़ को सबमिट कर सकते हो, ठीक है, बहुत सा सिंपल सा सॉल्यूशन है। तो होप सो गाइस इस वीडियो से इस कोड का एक्सप्लेनेशन एंड ड्राई रन जो मैं करके दिखाया हूँ वो आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो यार वीडियो को लाइक करना और चैनल पे इस तरीके के कंटेंट आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कहीं ना कहीं ये वीडियोज़ आपको फ्यूचर में हेल्प करने वाले हैं। uh, के लिए keep learning, take care, bye bye, have a nice day.